राजस्थान स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप यानी कि एसओजी पुलिस ने एसआई परीक्षा में नकल मामले में कड़ी कार्रवाई की है। एसओजी ने 15 ट्रेनी दारोगा को नकल करने के शक में हिरासत में लिया है। फरवरी महीने में राजस्थान पुलिस ने कई जिलों में कार्रवाई की थी। किशनगढ़, जालौर और बाड़मेर से संदिग्धों को पकड़ा। 29 फरवरी को जगदीश बिश्नोई की गिरफ्तारी हुई थी, जिसे इस मामले से जुड़ा बड़ा नाम बताया जा रहा है।
देखिए, राजस्थान स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप के लिए ये बहुत बड़ी कामयाबी है। जैसे ही भजन लाल सरकार आई है, उसने एक एसआईटी का गठन किया था, क्योंकि पेपर लीक बहुत बड़ा इलेक्शन मुद्दा भी बना था और एसआईटी जिसका, जिसको हेड कर रहे हैं एडीजी वीके सिंह, उनके नेतृत्व में एसओजी ने इस मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश की है। अब हर्षवर्धन मीना और जगदीश यादव को अरेस्ट करने के बाद, जिन्होंने जेईएन का पेपर लीक किया था, उसके बाद में उनके हाथ लगा था जगदीश बिश्नोई। जगदीश बिश्नोई को paper leak mafia, cheating mafia में गुरु के नाम से जाना जाता था और गुरु की इंटेरोगेशन के बाद पुलिस को इस तरह से लीड्स मिली है कि जो सब इंस्पेक्टर का एग्जाम हुआ था 2021 में, उसमें बड़े पैमाने पे चीटिंग हुई थी और इसके तहत उन्होंने 15 under training sub inspectors police personnel को उठाया है। राजस्थान पुलिस एकेडमी से 12 को लिया है, दो को अपने घर से पकड़ा है बाड़मेर और सांचौर से, और एक को पुलिस ट्रेनिंग स्कूल किशनगढ़ से लिया गया है। उनका इंटेरोगेशन चल रहा है और लगता है कि उनसे अगर ठोस लीड्स मिलते हैं तो फिर एसओजी ये भी एस्टैब्लिश कर पाएगी कि सब इंस्पेक्टर एग्जाम पर चीटिंग हुई थी। कौन है जगदीश बिश्नोई? जगदीश बिश्नोई को गुरु के नाम से जानते हैं और बताया जाता है कि वो पेपर लीक माफिया का एक तरह से सरगना है। जब से एसओजी ने ये केस संभाला है, एसओजी ने हमें बताया है कि यहाँ पर जो राजस्थान में एक पूरा चीटिंग माफिया पनप रहा था और साथ ही जो चीटिंग माफिया था वो कभी-कभी एक साथ कोलैबोरेशन में काम करता था, कभी-कभी कंपटीशन में रहता था। तो ऐसा नहीं है कि कोई सब अलग-अलग पेपर लीक करते थे, कहीं ना कहीं ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए थे और ये बहुत बड़ी कामयाबी, बहुत बड़ी सफलता मानी जा रही है एसओजी को लेकर। इसलिए मुख्यमंत्री भजन लाल ने भी इसको लेकर एक ट्वीट किया है कि अब जो है ये सरकार इस बात, इस बात से प्रतिबद्ध है, इस बात से उनका, उन्होंने सोच लिया है, गांठ बांध ली है कि वो पेपर लीक जो माफिया है उसको वो खत्म करेंगे राजस्थान में और उसकी तह तक वो पहुंचेंगे।